नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 24 जनवरी 2021 की हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे तक की सभी ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो पर एंड तक बन रही है। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो पहली न्यूज़ है आपकी कि केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का 25 जनवरी का शिमला का दौरा टला। तो हिमाचल प्रदेश के पूर्ण राज्य बनने के जो है 50 साल होने पर शिमला के रिज मैदान पर होने वाले कार्यक्रम में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह शामिल नहीं होंगे। उनका शिमला दौरा टल गया है। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने पत्रकारों से बातचीत में कहा कि केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह निजी कारणों से शिमला नहीं आएंगे। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और केंद्रीय वित्त मंत्री राज्य केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर जो है कार्यक्रम में जो है शामिल होंगे। अगली न्यूज़ है आपकी कि हिमाचल में स्वास्थ्य कर्मचारियों को अब नहीं मिलेगा सेवा विस्तार। तो हिमाचल प्रदेश में अब स्वास्थ्य कर्मचारियों को जो है सेवा विस्तार नहीं दिया जाएगा। हिमाचल प्रदेश में जो है कोरोना की स्थिति में काफ़ी हद तक जो है सुधार हो गया है। इसके चलते सरकार ने ये फैसला जो है लिया है। प्रदेश में जिन स्वास्थ्य कर्मचारियों और डॉक्टरों को जो है सेवा विस्तार दिया गया था, इस महीने के अंत में वे रिटायर कर दिए जाएंगे। कोरोना के चलते जिन स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारियों को फील्ड में ड्यूटी करने के लिए भेजा गया था, उन्हें भी वापस बुलाना जो है शुरू कर दिया है। प्रदेश सरकार ने अस्पतालों में ओपीडी और ऑपरेशन करने के जो है शुरू कर दिए हैं। ऐसे के कर्मचारियों की आवश्यकता अस्पतालों में पड़ेगी। स्वास्थ्य विभाग का दावा है कि कर्मचारियों को एक साथ नहीं बल्कि धीरे धीरे बुलाया जा रहा है। प्रदेश में 500 से कम रह गए एक्टिव मामले। तो प्रदेश में दिन प्रतिदिन कोरोना के एक्टिव मामलों की संख्या घट रही है। अब अस्पतालों और घरों में आइसोलेट कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या जो है 500 से कम हो गई है। प्रतिदिन 40 से कम कोरोना मामले रिकॉर्ड किए जा रहे हैं। डेथ रेट में भी काफ़ी सुधार आया है। इस समय डेथ रेट जीरो दशमलव दो फीसदी है। अठानवे फीसदी के हिसाब से मरीज ठीक हो रहे हैं। स्वास्थ्य सचिव अमिताभ अवस्थी ने बताया कि कोरोना पर काफ़ी हद तक जो है काबू पा लिया गया है। अगली न्यूज़ है आपकी कि 100 करोड़ के बैंक फ्रॉड में चार के खिलाफ चार्जशीट। तो जालसाजी और धोखाधड़ी के एक मामले में पंचकूला की एक निजी कंपनी के चार प्रमोटरों के खिलाफ सीबीआई ने जो है सीजीएम कोर्ट शिमला में चार्जशीट दाखिल की है। जिनके खिलाफ चार्जशीट दाखिल की गई है उनमें Messrs Census Pulp and Paper Limited और Messrs Executive Infrabuild Private Limited के एमडी और प्रमोटर रमेश कुमार सैनी के अलावा शशिबाला सैनी, रणधीर सिंह सैनी और रविंद्र कुमार गुप्ता शामिल हैं। जानकारी के अनुसार State Bank of India SBI की चंडीगढ़ मुख्य शाखा के डिप्टी जनरल मैनेजर की शिकायत में आरोप लगाया कि कंपनी ने ऊना में अपने एक प्रोजेक्ट के लिए जो है एसबीआई से 50 करोड़ का लोन लिया। इसके बाद में 2009 में बढ़ाकर 80 करोड़ 2010 में जो है पचानवे करोड़ और 2011 में 105 करोड़ किया गया। इसके बदले बैंक ने पर्याप्त गारंटी भी ली थी, लेकिन उपरोक्त कंपनी की डिफॉल्टर लिस्ट में आ गई। 2018 में जब कंपनी की ऑडिट रिपोर्ट बैंक के पास आई तो पता चला कि कंपनी ने धोखाधड़ी कर स्टॉक इधर उधर कर दिया है और बैंक के पैसे का भी दुरुपयोग किया है। इस पर बैंक ने 2019 में एसबीआई में शिकायत की थी कि 2020 में एसबीआई ने आईपीसी की धारा 120 बी और 420 के तहत आरोपियों के खिलाफ जो है केस दर्ज किया था। अगली न्यूज़ है आपकी कि जिला परिषद चुनाव मनु बाला ने सर्वाधिक ग्यारह हज़ार चार सौ बानवे मत लेकर बनाया रिकॉर्ड। तो हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर जिले के भोरंज जिला परिषद वार्ड से मनु बाला ने जिले में सर्वाधिक मतों से जीत दर्ज की है। वहीं लाहड़ा वार्ड से संजीव कुमार सेठी जिला परिषद चुनाव जीतने वाले सबसे कम उम्र के प्रत्याशी बने हैं। भोरंज से भाजपा प्रत्याशी अठतीस वर्षीय मनु बाला जिला परिषद के चुनाव में पहली बार जो है उतरी और जिले में सर्वाधिक मतों के अंतर से जीतने का कीर्तिमान अपने नाम कर लिया। मनु बाला को अठारह हज़ार पैंसठ मतों में से जो है ग्यारह हज़ार चार सौ बानवे वोट मिले हैं। अगली न्यूज़ है आपकी कि मां नैना देवी के दरबार में उमड़ा आस्था का सैलाब, इतने हजार श्रद्धालुओं ने निभाया शीश। तो हिमाचल प्रदेश के विश्वविख्यात शक्तिपीठ श्री नैना देवी में रविवार के दिन भारी संख्या में श्रद्धालुओं के पहुँचने का क्रम जारी रहा। जानकारी के अनुसार लगभग दस हजार श्रद्धालुओं ने माता जी के दर्शन किए और अपने घर परिवार के लिए सुख समृद्धि की कामना की। श्रद्धालुओं की भीड़ के चलते मंदिरों में सुरक्षा के कड़े बंदोबस्त किए गए थे। श्रद्धालुओं को लाइनों में ही माता जी के दर्शनों के लिए भेजा गया। हालाँकि कोविड नाइन्टीन महामारी के चलते यह भी सुनिश्चित किया गया कि श्रद्धालु मास्क लगाकर ही मंदिर में प्रवेश करें। अगली न्यूज़ है आपकी कि गणतंत्र दिवस को लेकर फुल ड्रेस में परेड रिहर्सल। तो बिलासपुर से ये न्यूज़ है कि गणतंत्र दिवस की बहत्तरवीं वर्षगांठ को लेकर जहाँ प्रदेश भर में जिला स्तरीय कार्यक्रमों का आयोजन किया जाएगा, तो वहीं बिलासपुर के राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक बाल विद्यालय में भी कार्यक्रम का आयोजन किया जाना है, जिसको लेकर आज पुलिस बल, एनसीसी, स्काउट, एनएसएस सहित पुलिस बैंड भी की टीम ने जो है full dress press full dress parade rehearsal जो है की है। वहीं परेड रिहर्सल का निरीक्षण करने अतिरिक्त पुलिस पुलिस अधीक्षक अमित शर्मा परेड ग्राउंड पहुँचे और विभिन्न व्यवस्थाओं सहित परेड रिहर्सल का जायजा लिया। अगली न्यूज़ आपकी कि भाजपा प्रभारी ने पूर्व सीएम शांता कुमार की पत्नी के निधन पर व्यक्त किया शोक।
तो भाज शिमला से न्यूज़ है कि भाजपा प्रभारी अविनाश राय खन्ना ने जो है पूर्व मुख्यमंत्री शांता कुमार के निजी निवास पालमपुर में जाकर उनकी पत्नी संतोष शैलजा के निधन पर शोक व्यक्त किया। उन्होंने कहा कि संतोष शैलजा पूर्व मुख्यमंत्री शांता कुमार के जीवन में कंधा से कंधा मिलाकर जो है चली और उनकी भूमिका बहुत महत्वपूर्ण रही। वह एक शिक्षाविद, प्रसिद्ध लेखिका एवं कवयित्री भी थी। उनके अनेक कहानी संग्रह, उपन्यास एवं कविता संग्रह प्रकाशित हुए हैं। प्रदेश प्रभारी अविनाश राय खन्ना ने दूरभाष के माध्यम से पूर्व सांसद महेश्वर सिंह की माता राजमाता यीना देवेश्वरी के निधन पर परिजनों से अपनी संवेदनाएँ जो है व्यक्त की। यीना देवेश्वरी का हाल ही में निधन हो गया था। अगली न्यूज़ आपकी कि सराहकड़ में खुला शेयर मार्केट का कार्यालय विधायक राणा ने किया शुभारंभ। तो हमीरपुर से ये न्यूज़ है कि रवि रविवार को एमवीएल कंपनी द्वारा न्यू मार्केट सराकड़ में शेयर मार्केट कार्यालय की शुरुआत की, जिसका शुभ आरंभ सुजानपुर के विधायक राजेंद्र राणा ने रिबन काट कर किया। विधायक राजेंद्र राणा ने इस मौके पर कहा कि शेयर मार्केट का कार्यालय खोलने से जहाँ ग्रामीण क्षेत्र की जनता को इससे संबंधित सुविधा घर द्वार पर मिलेगी, वहीं स्थानीय युवाओं को रोजगार भी मिलेगा। अगली न्यूज़ आपकी कि फिर दरकने लगी पक्का टाला मोहल्ले की पहाड़ी, लोगों में मचा हड़कंप। तो हिमाचल प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट चंबा से ये न्यूज़ है कि शहर के पक्का टाला मोहल्ले की पहाड़ी एक बार फिर जो है दरकना शुरू हो गई है। इस कारण स्थानीय लोगों की रातों की नींद उड़ गई है। साथ ही वाहन चालक व राहगीर अपनी जान जोखिम में डालकर आवाजाही करने को मजबूर हो रहे हैं। पहाड़ी दरकने से यहाँ हादसे का आदेश जो है अंदेशा बना हुआ है। शनिवार को हुई बारिश भर भारी बारिश के जो है कारण पक्का टाला में पहाड़ी से फिर से भूस्खलन होना शुरू हो गया है। इसके बाद मार्ग पर बड़े बड़े पत्थर पहाड़ी से लगातार गिर रहे हैं, जिस कारण लोगों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। स्थानीय निवासी प्रेम कुमार, अजय, रवि, बबली, रेनू, पंकज आदि का कहना है कि दो महीने पहले भी बारिश होने के कारण जो है पहाड़ी से भूस्खलन हुआ था, जिस कारण कई दिनों तक मार्ग अवरुद्ध रहा था, जिस कारण लोगों को काफ़ी परेशानियों का जो है सामना करना पड़ा था। अगली न्यूज़ है आपकी कि तेरी जीत से ज़्यादा मेरी हार के चर्चे। तो नूरपुर से ये न्यूज़ है डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा से कि हिमाचल प्रदेश तेरी जीत से जो है ज़्यादा मेरी हार के चर्चे हैं। नूरपुर ब्लॉक के अंतर्गत तलाड़ा वार्ड छः के जिला परिषद चुनाव में एक प्रत्याशी भले ही चुनाव में हार गया, लेकिन चुनाव परिणाम में मिले अप्रत्याशित मतों से लोगों में चर्चा का विषय बन चुकी है। तलाड़ा वार्ड से उनतीस वर्षीय मनीषा जिला परिषद चुनाव में बिना किसी राजनीतिक समर्थन के अकेले उतरी तथा अन्य पार्टी के प्रत्याशियों को पीछे छोड़ते हुए भाजपा समर्थित प्रत्याशियों से कांटे के मुकाबले में 416 मतों से पिछड़ गई। लेकिन हार के बावजूद इस चुनाव में मनीषा की सभी लोग प्रशंसा कर रहे हैं। मनीषा बागनी पंचायत के टानन गाँव की निवासी है तथा एमएससी बीएड हैं। मनीषा ने बताया कि वह जिला परिषद चुनावों में नामांकन तिथि से दो दिन पहले उतरी थी तथा इन चुनावों में उतरने का मुख्य उद्देश्य लोगों की सहायता करना था, जिसके लिए कोई ना कोई माध्यम चाहिए तथा उन्होंने जिला परिषद चुनाव को यह माध्यम समझा और अपना भाग्य आजमाने चल पड़ी। मनीषा ने बताया कि इस चुनाव में प्रचार के दौरान उन्होंने ये पाया कि अधिकतर लोगों को सरकारी योजनाओं का ज्ञान नहीं है, जिसके कारण कई गाँवों में मूलभूत सुविधाओं का अभाव है। उन्होंने कहा कि प्रचार के दौरान लोगों को काफ़ी सहयोग मिला तथा इस चुनाव में जो हर क्षेत्र के लोगों का स्नेह मिला है, उसके लिए वह हमेशा उनकी आभारी व ऋणी रहेंगी। अगली न्यूज़ ये आपकी कि एचआरटीसी ने वोल्वो और एसी बसों का काम किया किराया। तो हिमाचल पथ परिवहन निगम के ने जो है यात्रियों को राहत देते हुए वोल्वो और एसी बसों के किराए में कटौती की है। दिल्ली तथा चंडीगढ़ रूट पर चलने वाली वोल्वो तथा एसी बसों में किराए में राहत 28 फरवरी 2021 तक यात्रियों को मिलेगी। इन बसों में लॉकडाउन से पहले जो किराया लिया जा रहा था, अब उसी किराए पर सवारियों को उनके गंतव्य तक पहुंचाया जाएगा। इसमें मैकलोडगंज से दिल्ली जाने वाली में वोल्वो बस का किराया सोलह सौ उनहत्तर से कम करके चौदह सौ ग्यारह कर दिया गया है। धर्मशाला से दिल्ली जाने वाली बस में अब किराया सोलह सौ बाईस रुपये से कम करके तेरह सौ तिहत्तर रुपये कर दिया गया है। हिमाचल पथ परिवहन धर्मशाला के क्षेत्रीय प्रबंधक पंकज चड्डा ने बताया कि यात्रियों की सुविधा के लिए परिवहन ने यह निर्णय लिया है। तो मैकलोडगंज टू दिल्ली पहले जो था किराया देख सकते हैं आप, यहाँ पर लिस्ट जो है बताई गई है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगली न्यूज़ है आपकी कि दीवार फांद कर मतगणना कक्ष तक पहुँच गए थे पूर्व विधायक व कांग्रेसी नेता सुखराम। तो पांवटा साहिब से न्यूज़ है कि कांग्रेस द्वारा मतगणना स्थल पर हंगामे की घटना निंदनीय है। कांग्रेस की हार की बौखलाहट साफ झलक रही है। ऊर्जा मंत्री सुखराम चौधरी ने पांवटा साहिब में पत्रकार वार्ता में दावा किया कि नगर परिषद भाजपा समर्थित बनने के पश्चात बीडीसी की 40 में से सत्ताईस सीटों पर भाजपा समर्थित प्रत्याशियों ने दर्ज जीत जो है कर ली है। जल्द ही बीडीसी अध्यक्ष व उपाध्यक्ष पर भाजपा समर्थित निर्वाचित होंगे। इसी तरह छत्तीस पंचायतों में से 22 पंचायतों में भाजपा समर्थित उप प्रधान प्रधान निर्वाचित होकर आए हैं। पांवटा साहिब में चार जिला परिषद सीटों में से दो भाजपा के पक्ष में आई है। मतगणना केंद्र के बाहर हंगामे पर जो है पूछे गए सवाल पर उन्होंने कहा कि वे मतगणना कक्ष के भीतर नहीं गए, बल्कि कार्यकर्ताओं के आग्रह पर उनका स्वागत करने के लिए मतदान केंद्र तक गए थे। अगली न्यूज़ आपकी कि मंडी के नेर चौक मेडिकल कॉलेज पंडोह के व्यक्ति की कोरोना से जो है मौत। अगली न्यूज़ आपकी कि बड़ी सफलता, नैनो कार से ढाई किलो चरस बरामद, एक गिरफ्तार। तो मंडी से न्यूज़ है कि मंडी पुलिस ने रविवार सुबह चार बजे बला थान के थाने के तहत एक नाके के दौरान कसा कंसा चौक में जो है कार सवार से दो किलो पाँच सौ दो ग्राम चरस बरामद की। आरोपी की पहचान गोपाल ठाकुर निवासी मोवीसेरी चेल चौक के रूप में हुई है। तो दोस्तों ये थी आज शाम पाँच बजे तक की सभी ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।